हेलो गाईज, वेलकम टू अचीव आईएस, मैं नीम है जाईव श्मेठी, इस वीडियो में हम चार अप्रेल 2020 के दा हिंदू एड्टर अनलेसे शुरू करते हैं, शुरू करते हैं हमारे पहले आर्टिकल से वह है लाइट और साउंड, बात और ये किस तरीकी से देश में कल म अन्जाइटिज क्रिएट होई थी, उनका निवारण बहुत कम होए, क्योंकि सोसाइटे के हर सेक्शन में, अन्जाइटीज ट्रिगर्ड बाई दि पेन्डमिक, are on the rise, among all the sections of वकू कूर साइटे के हर सेक्शन में, चाहे वो रिच हो, चाहे वो पूर हो, चाहे वो अमीर व लोगडाउन जिस तरीके से आया मार्च 24 को छोटी-छोटी बिजनिस तब से बंद हो गए कंपनी कैसे ना कैसे जो है कोशिच कर रही है कि बस चले काम चले माइग्रेंट्स लेबर्स भूके हैं भूके पैस से अपने गाओं की तरफ जा रहे हैं हेल्थ वर्कर्स और सिक्यूर्टी परसनल ओल्रेडी स्ट्रेश्ट ठके हुए हैं उनको जो है काफी ज़्यादा 24-24 घंटे तक उनको काम करना पड़ रहा भी तो कई बार किस सा भी आय यह भी अंसर्टेन लेकिन नेचुर एक एक सो दिस करोड़ जो इंडियंस हैं जिनको संभोधिद करते हुए मोद Bay जी निकल्टी वीडियो बनाई हर इसमीरी सपिचीज मेंए 1399 क्यों जो संभॉधिद क्यों से लिए हम Lao bucket रहे हैं तो यह घ्जित उनको लगा उन्होंने एक्सपेक्ट किया कि सम्क्लेरिटी स्पष्टता कि आगे पोस्ट लगडाउन कोर्स देश में कैसा रहेगा उन्होंने आशा की कि कुछ मिटीकेट्शन मिजर्स निकल के आएंगे फाइनेंस मिनिस्टर ने कर दिये अच्छी बात अर्बे की गवर्ना अगर अगर प्रेसिडेंटल सिस्टाम है तो परल्लेमेंटरी में अगर पीएम है समने अपने लोगों को परस्टनली एड्रेस किया और परस्टनली मतलब छोटे-छोटे जो मिनिस्टर से उन्होंने एड्रस किया डिटेल्ट और मैटरियल प्लैन्स के साथ हो आए जब सकें और सामने जंता भी बोल सकें लेकिन हमारे सेंटर में सा देखने को नहीं मिला तो मिष्टर मोधी इंसेल्फ केंटिन्यूज विद इस मोनोलोग शुर्णिंग ओल क्योश्टन्स मोनोलोग मतले एक जो सारा डायलोग जो है एक ही वेक्ति बोल जाए तो कुल मिला के जिस तरीके से चीज़े निकल के आएं जैसे कार्थी कार्ये नहीं करते हैं मोनोलोग जो आपने सुनाओगा वो एक दो मिनट के ती मिनट के वैसे तो रोटिक रेली से लेकर जो भी पॉलिटिक चलती है ये सब आगर जैसे मोधी संबोधिती करते हैं आज और जिस तरीके से अगर पूरे देश को संबोधिती तरीके से किया जाए तो ये अच्छी चीज ऐसी कोई बुरी बात नहीं है और पैंडेमिक की टाइम पे देश को एक जुट करना, यूनिफाई करना, गालवनाईज करना बहुत क्रिटिकल भी होता है और एक हद तक प्रेमिस्टर मोधी ने इस गोल को अचीव भी कर लिया उनका संदेश परपोजफूल था उनके संदेश में जो है एक मेसेज था एक पावरती लोगों किट्टा करने की लेकिन सिंबल्स, साउंड्स, ऐसी जो तरकीबे मोधी जिल है, यह इंके अपनी जगह है, अब कंट्री को जो है अपरेल पांच को नो बजे संडे को यह लाइट नाइन मिनट लाइट सेर्मिनी करने पड़ेगी, और वाट्स अप पे आपने देखा होगा करी तरह के फैलते गया, आपने भी पड़ा होगा कि नो बच के नो मिनट पे जो है यह होगा वो होगा, इससे जो है वो हो जायगा, और महान जो है काम हो जायगा, तो तीस्तरा विश्वय धम जीच जाएंगे, तो इस तरीके से जो बाते होई, तो सरकार को भी लगा कि यह क्या जनता के बात कर रहे हैं उस अपील में कोई भी अंसैंटिफिक रीजनिंग किया या कोई रूमर फैलारास के चक्कर में मत पड़ो प्राइमनिस्टर ने भी पिछले कुछ दिनों से कहा है कि रूमर के चक्कर में ना पड़े मिसिंफर्मिशन के चक्कर में ना पड़े ट्रस्टेड मीडिया प्लेट्फॉर्म्स के भरोसे ही रहे लेकिन देश तो देश है लेकिन उनके शब्दों में अब देखो काफी वजन रहता है और लोगों इंकी बात समझी भी अब वड़ से उन्होंने निकाले कल मुझ से तो बहुत सारे जो लोग हैं युनाइट भी हुए देश होने वाला है उससे एकनोमी जो है वह ठीक तो नहीं हो जाएगी लेकिन फिर भी जह है अगर कुछ और भी मोदी जी एक्शन प्लैन ला देते हैं इस इंतर तो फिर भी जो है कुछ लगता कि हां सरकार जो है गरने जा रही है मिलियन कांटिंग बात और यह किस तरीके से वन मिलियन के पार जो है केसे बढ़ चुकिए अब केसे के बारे में आपको तरह तरह की वीडियो बताने वाली आ गई होगी तो मैं जो है आपको कितने केस हुए कितना डाटा यह बता कि आपको एंजाइटल स्ट्रेस नहीं दे सचोष जा पर बाते करते थे साइंस के बाते तो वन को समझ में नहीं एती थी है कैई आपने देखाव कर एक मिनिस्टर से बयान सइच्षिंस नहीं निकाला लेकिन किस तो निकाल रहा है टेस्टिंग एट साइइस नहीं तो खुल मिलाके आज अंद विश्वास की जगए नहीं है आपके पिलीव्स आपकी जो शद्दा है वो अपनी जगए बिल्कुल उन पर कोई भी जो है अंगली नहीं करना चाहता है लेकिन इस पैंडेमिक के समय केवल साइंस ही है वो इस चीज को सोलो कर सकती है इस आर्टिकल में मोदी जी पे और उनके कुछ मेंस्टर्स पर भी आरोप लग रहा है और तरह तरह की सेश्चेशन से बताई गई है कि उन्होंने किस तरीके से ऐसे बयान दिये जिन से साइंस को कमजोर पढ़ चुका था जिनके वज़े साइंस पर घहरी चोट लगी थी आर्टिकल में के अवल इंपोर्टे इसलिए साइंस जरूरी है आपकी बिलीफ्स आपकी इरादे आपकी शद्धा एक जग है ठीक है सामय साइंस जरूरी था स्पेक्टर ऑफ पॉस्ट कोविड वड़ी बहुत जो है इंपोर्टेंट है और इंटरनेशन रेशन जीर पर टू काफी जो है आपको हेल्प करेगा कोविड नैंटीन देर देरे दुन्या में फैल रहा है जो पॉजिटिव आएं उनके फिगर्स देरे बढ़ते जा रहे है डैट्स भी भढ़ती जा रही है अंसर्टिनिटी वोटल लेटली बढ़ती जा रही है तो यह जरूरी है समझदारी होगी कि देखना की आगे क्या ह होगा अगर हम situation को handle कर लेते हैं तो फिर आगे क्या होगा चाइना का रॉल देखें चाइना ने जो जहला चाइना ने सार्ज को कोविड नैसार्ज को 2003 जुम्हें आया था उसको जहला इस बार जो कोविड नेंटीन आ इसमें चाइना को बहुत कम इफैक्क पड़ा इतना न कि जो चीज़ यहां पर है जानते हैं वह यह है कि चाइना की जो ग्रोथ है वह दिर दिर ओर गिरेगी कि एकनिमिक स्लोडाउन यह पहले से ही देख रहा था और अब जो है इसकी ग्रोथ और गरने के चांसेज हैं चाइना की पोजिशन थी वर्ल्ट बिगेस्ट एक्सपोर होता था लेकि कंजूमर्स एक अच्छी पोजिशन में रहते थे अब चाइना को जटका लागा हो सकता है चाइना वर्ल्ट बिगेस्ट एक्सपोर्टर नहीं रहे है सप्लाइचें डिस्रेप्ट हो जाए तो अब इसके कॉम्प्टिशन में इसके बराबरी करने वाला कोई कोई है भी नहीं अब एक्सपोर्ट तो करने पड़ेंगे सिस्पोट कर रहें सुस्थे में करते तो सबको फायदा होता था के कोई इसके बतान बनाना ही सकता सामान जतना है मना सकता है तो चाइना की अगर मेनफेक्ट्रिंग रस्ट गिरेगी तो और कंट्री भी आ गई अगर इसकी जगह लेने इंडिया तो जो है जैसे इंडिया गई वेतना बंगलादिश तो होंकों वेतना सिंगपूर तो यह क्या है कि यह चाइना को पॉडिशन को रिप्लेस नहीं कर सकते यह महंगे सामान में चाहिना से और इस टाइम पर जब कंडिमांड कम होने जाएगी कोविट नैंटीन के बाद जब लोग खरीदना कम कर देंगे तो महंगे चुछों को खरीदेगा कौन एकनोमिक डाउंटन इंटरनेशनली फिर आ जाएगा यह यह पूरा परिग्राफ इसमें यह कहा जा रहा हाला कि यह जो है इतने मैंने बोला यह कहां नहीं तर लेकिन इंडरेक्टली जो है यह मतलब है चाहिना से भी आगे निकल गए कुछ कंट्री जो हैं सीरियस इस प्रोलम से जूज रही हैं और कुछ भी रिमेडी अवेलेबल है तो हुमन काउस्ट फिर भी जो है भड रही है टेस्टिंग भी है किट्स भी है वैक्सिन बन भी रही है लेकिन फिर भी हुमन कोस्ट बढ़ र रहा था और दुनिया पहले से ही जो है अंसर्टेन एकनोमिक इंवर्मेंट से जूज रही थी क्लैमिट चेंज एकनोमिक स्लॉडाउं ट्रेडवार यह सब हो रहा था इंडिस्ट्री पहले से चलेंज फेस कर रही थी इंडिस्ट्री बस इनोवेशन करने जा रही थी इंप्रूमेंट कर रही थी क्योंकि आने वाले समय में इंप्रूमेंट करना ज़रूरी और टाइम पे ऐसा जटका लगना तो अब इंप्रूमेंट के उन उनकी ही पार्टी के अंदर चाइना में वोटिंग तो है नहीं जैसे जी जिशिंगिंगंपिन ने खुद को जब तक उनकी अमना उडिमिटेड टाइम तक जब तक वो जिन्दा है था अब तक वो चाइन अगर प्रेशिडेंट रहेंगे ऐसा उन्होंने चैना के इस नहीं ड पर कफिजदा सवाल उठ रहे हैं और हो सकता है कि इंग का जो है ये प्रेशिडेंट पत्पे ना भी रहे हैं अफिर इन पर सीरिस सवाल उठे हैं पॉलिटिकल अंसर्टिनिटी भड़ रहे हैं अब आप लोग कुछ लोग खुश होंगे कि बड़ी है ऐसे जी जिनिपिंग जो प्रेशिडेंट नहीं रहे लेकिन को कभी भी पॉलिटिकल अंसर्टिनिटी आती है तो देश कुछ सालों तक जब तक अंसर्टिनिटी है तब तक बड़े इंवेस्टमेंट नहीं करता एकनोमी में ध्यान कैसे देगा क्योंकि पावर जो है वो पॉलिटिक्स बचाने म समय बड़ा जिसमें आएगा जिसमें काफी जाद इंवेस्टमेंट लगानी कोशिश होगी जिसमें सब को साथ आना पड़ेगा ऐसे समय पर चाइना की बहुत इंपोर्टेंस होगी और उस्तेमें अगर पॉलिटिकल अंसर्टिनिटी चाइना में चलेंगी तो फिर पुरी कि इंडिया की बात करें तो कहा गया था शुरू में कि इंडिया जो है टोप फिफ्टीन मोस्ट इफ अफेक्टेड एकनोमी में आएगा और दिरी दिरी जो है पैंडेमिक वैसे ध्यान नहीं दिया हमने लेकिन फिर हमने एक साथ जो हिस पर ध्यान दिया प्रिशन लगें में कुण और ऑफिष है रहें को लगेंगे कहीं अपने को रिवाय करने में पर नॉर्मली लाने में मानलोग खतम भी हो गया तो चरह में लगेंगे हमको पूरी तरीके से वापस आने में तो इस्टिमेशन से इनको बढ़ भी सकते हैं कम भी हो सकता है तो इंडिया बेशक स्पीड में काम किया जैसे पेंडेमिक आया पेंडेमिक गोशी तुई लोगडाउन हमने कर दिया मोदी जी ने सीरियस ग्लोबल क्लाइस इसको बताया और दो नेशनल ब्रोड़कास्ट दिये कल तीसरा आया था इसके बाद जो है इन्होंने जनता कर्फियू लगा दिया सोशल डिस्टेंसिंग इन्होंने की प्रिकोंट टास्क फोर्स इन्होंने जो है की फाइनेंस मिस्टर के अंडर ठीक है कि सब हुआ हमने सब स्टेप्स लिए और पेंडेमिक जो है वो बढ़ता जा रहा है और इंकोनोमिक का इंफेक्ट कम से कम पड़ रहे इसके लिए टास्क फोर्स बे अनूंस की गई थी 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 वीक का लॉंग लॉंग डाउन है कुछ प्रिकोष्टनी मेजर्स जो है वो भी अनॉंस कर दी गई है और कुछ जो ह रहे हैं जैसे होम आइसोलेशन होम कॉरेंटाइन यह सब पूरी दुलिया में चल रहे हैं अब आगे क्या है यह साफ पस्ट तो है नहीं लेकिन अनुमान लगाय जा रहा है लोबल रिसेशन जो है आ सकता है इन्वाइटेबल यानि आने के चांसे पूरे-पूरे है इनवा सबस्ट हुआ उनको वह भरभाई करने कि अब कोई भी पेंडेमिक है उसके बाद लोग जहां कहिने की कैसे सोचेंगा तो मजदूर है देखो हमारे देश में सबसे पहले रूरल डिमांड की कमिती मैं स्टार्टिंग से बोलता जब से टोलर बनारों जब से अपने दिक्कत सब्सक्राइब करेंगे नोक्रिय चल जाएंगी फिर नोक्रिय चल जाएंगी तो नहीं पड़ेगी इतनी डिमांड नहीं तो साइकल फस जाएगी इसलिए जो हिसे बाहर निकलना जरूरी है इसलिए फंड लाने जरूरी है और फंड भी फंड की मिलने मिट है भारत सरकार के पास ऐसा तो नहीं है कि अर्बो करोड़ लाखों मला बिल्कुल जो है जब तक डिमांड नहीं है तब तक लगाती रहे यह सेमी तो होती है एक फंड की कितना कर सकते केप्टल कितना कर सकते हैं तो कुछ चेंज़ेस लाने वाला ग्लोबल ओडर में और यह जो है चेंज़ेस कुछ समय से आई रहें लेकिन बढ़ जाएंगे जैसे यूएस जो है उसकी पावर कम होती जारी थी अब और भी कम हो सब्सक्राइब की चाहिना की जो है फावर थोड़ी बहुत बढ़ जाएगी क्योंकि दोब ठरश्या के साथ इसकी दोस्ती भड़ रही है और कभी बी कोई अगर यूएस पावर की योईस की पावर कम हो रही है तो पावर किस्थान कौन लेगा वह पावर कोई ना कोई तो उसकी जगह ले गई ना तो चाइना ले सकता है मैं से निकला चाइना सूपर पावर एक तरीके से बहुत जो है ग्लोबल ओर्डर को लीड करेगा नहीं चाइना की इमेज चाइना को जो है काफी साल लग जाएंगे इपनी इमेज बनाने में लेकिन जो जगह यूसे के द्वा से जो है वह होता जा रहा है और यूसे जो है उन कंट्री में से एक है जिनको बैडल इफेक्ट पेंडेमिक से एक इसिस्टिंग अंसे देखें फैनेशन मार्केट भी अगर देखे यूस के इस टोक मार्केट इसके गिरते जा रहे हैं तो हो सकता है जो है यह अब न्यूट हो रहा है साथ ही साथ में क्योंकि चाइना की पर्चेस पावरिंग पैरिटी बढ़ती जा रहा है और यूस जो है वह लार्जेस्ट इकनोमिंग देवल्ड नहीं रहा पी पीपी के मामले में हम तीसरे हैं पहला यू पहला है दूसरा यूसे हैं तीसरा हम है तो यूस के चीज को खरीद नेगी पर्चेसिंग पावर किरती है तो रश्या जो है वो एकनोमिकली पुलिटिकली स्टैबल भी हो गया रश्या की इतनी ग्रोथ नहीं है लेकिन मैंने आपको बताया कि अगर किसी जगह पुलिटिकली सर्टेनिटी बनी हुए किसी का फिक्स रश्या न इसका इंपक्ट जो है लिब्रल इंट्रेशन ओडर पर डिरेक्ट पढ़ेगा और तरेटर रिजे में बढ़ेंगे अब और तरेटर रिजे में क्या होता है तो कि इसकी वजह से जो है सोशल कंसर्स निकल गया एंगे वेंटल स्ट्रेस निकल गया कुछ लोग सुसाइड कर तो उनको ओर इस जहना पड़ेगा अपने सिटीजन का मेंटल जो है स्ट्रेस नको देखना पड़ेगा नोखरिया वैसे नहीं थी और भी कम हो जाएंगी तो हो सकता कि सरकार को जो है और कुछ ना कुछ करना पड़े नोखरिया लाने के लिए दूसरी बात यहां भी यह है कि माईग्रेंट इस तरीके से देखा जा रहा है कि लोग जो है अपने गाओं में गए अब यहां पर देखो कुछ लोग सोच रहे हैं कि लोगडाउन की जैसे लोग जो है माईग्रेंट वरकर्स वो दिल्ली छोड़के यूपी गए यह पर जो वरकर्स जा रहे थे कि जैसे लोगडाउन की ओजैसे नहीं गर र does अल्थी तो राजय तरव महीन है यहां, नोगरी लेंगे जितने घर पे रह जाएंगे इस वज़े से वो निकले तो यह लोंग टर्म की सोच के वो निकले थे ठीए एक डिजिटल फेक्टर यह आएगा कि ऑथरेटरियन बढ़ जाएंगे यानि डिक्टेटरशिप जो है बढ़ सकती है डिजिटल मामले में कैसे जैसे चाइना ने किस में इस तरीके से पेंडेमिक कारो का सारी कंट्रीस इसका सिस्टमाल करेगी एक्जेमिल का कि स्ट्रिक्ट Decker news. जिए पेंडेमिक को रोका सारी कंट्रीज इसका इस्तमाल करेगी एक्जाम्पल का कि स्ट्रिक्ट जो है होना चाहिए लीडर्शिप और जो पुछ तरीके से जो है और बिल्कुल जो है एक कसर भी नहीं रहनी चाहिए तो कंट्रीज जो है डिजिटल ऑथरेटिसम बढ़ा देगी चैना में अगर मैं बात करूंतों बहां की जो सिम महला फॉन जो नंबर होता है वह उसके हें से हिल्ट सरफ हर हर चीज़ सरे लेटेड होता है सिम एक तरीके से बहुत इंपरेटन अब चाइना में इस तरीके से जो है डिजिटल और यो में है बतलब डिजिटली जो है वो काफ़ ज़्यादा कंडॉल बनाए रखते हैं और कोई सवाल भी नहीं उठा सकता तो इस तरह के चांसे जो है इस तरह की पॉसिबिलिटी भारत में भी और कहीं भी हो सकती है चाहे दूर से लगे कि हाँ यह डेमोक्रेटिक लेकिन प्राइवेसी लो तो है नहीं बात के पास अभी नेक्ट हुआ नहीं अभी एक क्राइसी आ गया तो सर्विलियन जो है वह बढ़ सकती है और देखे तो डाटा प्रोटेक्शन लोबी लाने से जरूरी है तो इसको चाहिए से सोशल मेनेजमेंट आप क्या दो लेकिन फिर भ टाइए तो गयाज इती है मेरी वीडियो थैंक्स वर वोचिंग जाहिंद गॉट ब्लेस योल